स्वागते आपका दा हीमालियन स्टेडी एडूप चनल पर हमासिस कुमार स्थोगी आज आपके सामने हम महत्पर सुषना लेकर आए हैं यूपी टेपल एससी ने पैट का नोडिस जारी कर दिया है यानि कि उत्तर प्रदेश में जल्द पीटी की परिशा होने वाली है इस वीडियो को आप लोग पूरा जरू देखें और आप लोग हमारे इस चैनल को लाइक करें शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें तो देखिए आपके सामने लिखा है कि नई बिवस्ता में प्रारंबिक अहरता परिशा दो घंडेगी होगी ये अपने नोटिस में इन्होंने दे रखा है यानि कि जो पैट की परिख्षा होने जा रही है उत्तर प्रदेश में बहें दो घंडेगी होगी और इसमें लिखाएगी इसमें 100% पूछी आएंगे और इसमें लिखाएगी गलत जवाब देने पर नेगेटिव मार्किंग भी की जाएगी और इसमें नेगेटिव मार्किंग का प्राबधान एक बटा चार है इसमें लिखाएगी एक सवाल गलत होने पर एक चौथाई अंक कटेगा यानि कि इसे हम कहते हैं नेगेटिग मार्किंग को 1 बटा 4 इसमें लिखाए कि निर्धारित पाठेकरम के मुताविक परिक्षा में भारती इतिहास और भारती आंदोलन, भुगोल, भारती अर्थविवस्ता और भारती संबिधान, लोग पिर्शासन, समाने विज्ञान से संबनित सवाल पूछी आएंगे और इसमें लिखाए कि साथी कक्षा आठ इस्तर की प्रारंबिक अंगडित तर्ग और तर्ग शक्ति से सम्मरित कोशन पूछी आएंगे यानि कि इसमें अपने नोटिस में साफ साफ दे रखाए इसमें कि कक्षा आठ इस्तर के इसमें कोशन पूछी आएंगे यानि कि उत्तर प्रदेश में पैट की परिक्षा में और इस भर्ती का बिग्यापन आपका आने वला है इसलिए आप लोग इस वीडियो को जादे से अधा गुरूप में शेर करना ना भूलें तो इसके बाद हम देखते हैं आगे इसमें देखे इसमें लिखाए की और इसमें पूछ आएगा समाने हिंदी और इसके बाद लिखाए की सामी की इसका मतला होता है की करेंड अफेर्स राश्टी अंतराश्टी महत्व की इसमें कोसन पूछ आएंगे करेंड अफेर्स में और इसमें लिखाएगी समान जगरुपता और गद बिसलेशन एवन बिवेचन और गिरापका बिवेचन एवन बिसलेशन सम्बंदी सवाल पूछी आएगे इसमें एक महत्मुर्ण चीज ये लिखी है इसमें कि इसमें 6 सवाल दर-10 अंगे होंगे और 6 पिरसन पाच-पाच अंगे होंगे ये पॉइंट अभी क्लियर नहीं हो पाया है अभी जैसे ही क्लियर हो जाएगा आपको बता देंगे इस चीज क्योंकि नोटिस में अभी क्लिय जो आपके कोस्तन पुछेंगे दर-10 अंगे होंगे और सेस पाच-पाच अंगे के होंगे और इसमें लिखाए कि आयोग सासन से मंजूरी मिलने के बाद पाठे करम को ऑनलाइन करेगा जिससे समूगा की भरती में सामिल होने वाले अभ्यारतियों को इसकी जानकरी मिल सके और प्रारंबी अहरता परिक्षा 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 पर किया जाएगा यानि कि प्रारंबी अहरता परिक्षा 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 पर किया जाएगा इसमें यह अपने नोटिस में जारी कर रखा है UPSC ने यह नोटिस जारी किया है इसमें सब च किया गया है इसमें यह किलिए आपका हम कर देंगे आगे कि 6 सवाल यूँ हैं किस प्रिकार है यह क्योंकि यह वात इसमें साफसां नहीं कहीं गई है तो यह वीडियो आपको कैसे लगी आप लोग हमें कमेंट बॉक्स में जरू बताएं और आप लोग हमारे इस चैनल को यंटूप चैनल धन्यवाद